Hello students, I am Shivam Sahu. आज हम बात करेंगे chapter number first, introduction of real number. इस चैप्टर को कवर करने के लिए चार टॉपिक पढ़ना होंगे जिसे हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वाला जो टॉपिक है, फर्स्ट वाले टॉपिक का जो नाम है वो क्या है, Euclid division, D I V I S I O N, division lemma. अब अपन बात करेंगे यूक्लिड डिवीजन लेमा होता क्या है। यूक्लिड डिवीजन लेमा एक इक्वेशन होती है, एक इक्वेशन होती है, उस इक्वेशन को बोलते हैं a equal to b q plus r, a equal to b q plus r। अब यहाँ पर a क्या होता है, b क्या होता है, q क्या होता है, r क्या होता है, ये अपन बात करेंगे। A मतलब यहाँ पे होता, होता है डिविडेंड, b मतलब जो होता है यहाँ पे होता है डिवाइजर, और q मतलब जो होता है यहाँ पे होता है क्वोशेंट, और r मतलब जो होता है यहाँ पर वह होता है रिमाइंडर। ठीक है, मतलब यूक्लिड डिवीजन लेमा का मतलब होता है एक इक्वेशन होती है ये a equal to b q plus r नाम से। A मतलब होता है डिविडेंड, b मतलब होता है डिवाइजर, q मतलब होता है क्वोशेंट और r मतलब होता है रिमाइंडर। इस यूक्लिड डिवीजन लेमा को एक और नाम से बोला जाता है यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम। ठीक है, अब ये यूक्लिड डिवीजन लेमा यूज कहाँ पर होता है ये अपने को पढ़ना है। तो Euclid division lemma H C F find करने के लिए होता है, जिसे मैं नेक्स्ट वीडियो में जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो जब समझ में आ जाएगा। अभी अपन introduction पढ़ रहे हैं तो यूक्लिड डिवीजन लेमा में क्या का यूज क्या होता है, सिर्फ इसका यूज ये है कि ये एक इक्वेशन होती है a equal to b q plus r, where a is called a dividend, b is called a divisor, q is called a quotient and r is called a remainder. Okay, अब अपन आते हैं अपने सेकंड टॉपिक के ऊपर। सेकंड वाला जो टॉपिक है वो है प्राइम प्राइम फैक्टर क्या होते हैं, प्राइम फैक्टर प्राइम फैक्टर फिर अपन बात करेंगे इसमें एच सी एफ की बात करेंगे, फिर बात करेंगे अपन एल सी एम की। ठीक है, अपना सेकंड टॉपिक में अपन फर्स्ट में बात करते हैं, सबसे पहले प्राइम फैक्टर की बात करते हैं। प्राइम फैक्टर प्राइम फैक्टर को मैं शॉर्ट फॉर्म में डिनोट करूंगा पी एफ नाम से। सबसे पहले प्राइम फैक्टर के बारे में पढ़ते हैं अपन, प्राइम फैक्टर क्या होते हैं। इस प्राइम फैक्टर को मैं समझाने के लिए क्वेश्चन लूंगा। ठीक है, अब मान लो वो एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन लिखा है एक सौ चालीस, मेरे को एक सौ चालीस के क्या निकालना है, प्राइम फैक्टर। प्राइम फैक्टर कैसे निकालते हैं, एक सौ चालीस को मैं टू से डिवाइड करूंगा, टू सेवेंटी जा एक सौ चालीस, टू थर्टी फाइव जा सेवेंटी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, सेवन वन जा सेवन। मतलब जो एक सौ चालीस के जो प्राइम फैक्टर आए हैं वो क्या है, टू two five seven, two into two into five into seven. Two दो बार है इसलिए टू की पावर टू लिख सकते हैं, इंटू फाइव इंटू सेवन। मतलब जो आए जो नंबर्स आए हैं डिवाइड करने पर उनको अपन बोलेंगे प्राइम फैक्टर। ओके, ठीक है। अब अपन बात करेंगे एच सी एफ क्या होता है और एल सी एम क्या होता है। अब अपन बात करेंगे H C F and L C M. इसको भी मैं समझाना चाहूंगा एक एग्जांपल के थ्रू। मान लो मैं एक क्वेश्चन ले लेता हूँ, क्वेश्चन है मेरा ten and twenty. Ten and twenty के मेरे को एच सी एफ भी निकालना है और क्या निकालना है, एल सी एम भी निकालना है। अब मान लो टेन के मैं प्राइम फैक्टर निकालूंगा तो टेन के प्राइम फैक्टर क्या आएंगे, टू फाइव जा टेन, फाइव वन जा फाइव। अब मैं ट्वेंटी के प्राइम फैक्टर निकालूंगा तो टू टेन जा ट्वेंटी होता है, टू फाइव जा टेन होता है, फाइव वन जा फाइव होता है। तो मैंने देखा जो टेन के प्राइम फैक्टर आए वो क्या है, टू इंटू फाइव, और ट्वेंटी के जो प्राइम फैक्टर आए two into two into five आए। ठीक है, अब मैं यहाँ पे क्या सिखा रहा हूँ कि एच सी एफ कैसे निकालते हैं और एल सी एम कैसे निकालते हैं। एक मैंने एग्जांपल लिया टेन एंड ट्वेंटी, टेन के प्राइम फैक्टर निकाल दिए और ट्वेंटी के प्राइम फैक्टर निकाल दिए हैं। अपन देखेंगे, अपन सबसे पहले फाइंड करेंगे एच सी एफ क्या होता है। एच सी एफ क्या होता है, जो दोनों में कॉमन आ जाए। जैसे अपन देखेंगे यहाँ पे टू कॉमन आया और इस तरफ क्या कॉमन आया है, फाइव। तो जो कॉमन आता है उसको अपन बोलते हैं एच सी एफ। मतलब two into five, two five से कितना होता है, टेन। मतलब जो एच सी एफ आया वो कितना आया है, टेन आया है। अब मैं बात करूंगा एल सी एम के बारे में। एल सी एम क्या होता है, जो कॉमन आया है उनका तो मल्टीप्लाई करना ही करना है। मतलब मैंने देखा टू कॉमन आया है और फाइव कॉमन आया है, उनका तो मल्टीप्लाई करना ही है, और बाकी जो नंबर बच गए हैं उनका भी मल्टीप्लाई करना है। तो बाकी का नंबर बचा है टू बचा है, तो टू का भी मल्टीप्लाई होगा, तो टू फाइव जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी। ये हुआ अपना H C F and L C M. H C F का मतलब समझे, एच सी एफ मतलब क्या होता है, दो नंबर जिनके जिनका अपन प्राइम फैक्टर निकालेंगे और उनमें से जो भी कॉमन आता है उन्हें अपन क्या बोलते हैं, एच सी एफ। और जो कॉमन आते हैं और बाकी के नंबर जो बच जाए उनका भी अपन यदि मल्टीप्लाई करते हैं उसमें, तो उसको क्या बोलते हैं अपन, एल सी एम। ठीक है, अपन ने फर्स्ट टॉपिक पढ़ा यूक्लिड डिवीजन लेमा, वो एक इक्वेशन होती है a equal to b q plus r। फिर सेकंड टॉपिक भी पढ़ लिया, प्राइम फैक्टर में एच सी एफ भी पढ़ लिया, एल सी एम भी पढ़ लिया। ठीक है, ये अपना सेकंड टॉपिक यहाँ पे introduction का खत्म होता है। अब अपन बात करते हैं थर्ड वाले टॉपिक के बारे में। थर्ड वाला जो टॉपिक है अपना वो है इरेशनल नंबर क्या होते हैं, इरेशनल क्या होता है। अब देखो इरेशनल क्या होता है, इरेशनल क्या होता है, the number which is not in a form of p by q. The number क्या होता है ये, the number which is which is not not in a not in a form of p by q is known as a irrational number। देखो इसकी यदि अपन डेफिनेशन देखी जाए क्या होता है, the number which is not in a form of p by q is known as a irrational number। मतलब जो फ्रैक्शन के फॉर्म में ना हो उसे अपन क्या बोलते हैं, इरेशनल number. ये जैसे मैंने लिखा है थ्री अपॉन फोर, तो ये क्या है, रेशनल है। रेशनल है क्यों रेशनल है, क्योंकि ये रेशनल है, क्यों रेशनल है, क्योंकि ये काय के फॉर्म में है, पी बाय क्यू के फॉर्म में है। पर यदि एग्जांपल एक देना चाहूं मैं, ये जैसे मैं बोलूंगा रूट रूट थ्री, अब रूट थ्री क्या होता है, irrational number, okay, because it is not in a form of P by Q, okay. Irrational का मीनिंग समझना था। अभी इरेशनल के क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करते हैं अपन अगले वीडियो में जब क्वेश्चन बताऊंगा जब अपन समझेंगे, ओके, ठीक है। अभी अपन introduction पढ़ रहे हैं तो इरेशनल का मीनिंग समझ लिया अपन, इरेशनल मतलब क्या होता है वो होते हैं, ठीक है। अब अपन बात करते हैं फोर्थ वाले अपने टॉपिक की। तो फोर्थ वाला जो टॉपिक है अपना वो है टर्मिनेटिंग एंड नॉन टर्मिनेटिंग, ठीक है, एंड नॉन टर्मिनेटिंग क्या होता है। अब देखो, अब टर्मिनेटिंग क्या होता है एंड नॉन टर्मिनेटिंग क्या होता है, इन दोनों में मैं सबसे पहले डिफरेंस बताना चाहूंगा। टर्मिनेटिंग का मतलब क्या होता है, prime prime factor of denominator of denominator is in a form of two into five is known as a terminating. Prime factor of denominator is in a form of two into five, मतलब डिनोमिनेटर के प्राइम फैक्टर यदि टू और फाइव के फॉर्म में है तो उसे क्या बोलते हैं, टर्मिनेटिंग। और prime factor is not in a is not in a form of two and five is known as non terminating. मतलब जो डिनोमिनेटर के प्राइम फैक्टर यदि टू और फाइव के फॉर्म में आए उसे क्या बोलते हैं, टर्मिनेटिंग, और जो टू और फाइव के फॉर्म में ना आए उसे क्या बोलते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग। इसे मैं एक एग्जांपल के थ्रू समझा देता हूं। जैसे मान लो एक एग्जांपल लिखा है, क्वेश्चन आया अपने को कि भैया है ना टू अपॉन यदि लिखा है टेन, ये टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग है। मैंने बोला क्या, जैसे कि ये न्यूमरेटर होता है और ये क्या होता है, डिनोमिनेटर। मैंने बोला डिनोमिनेटर के प्राइम फैक्टर निकालना है, तो मतलब यहाँ पे डिनोमिनेटर क्या है, टेन। तो अपन ने देखा टू फाइव जा टेन, फाइव वन जा फाइव, तो टेन के जो प्राइम फैक्टर आए वो क्या है, टू इंटू फाइव। तो अपन ने देखा ये जो प्राइम फैक्टर आया वो क्या के फॉर्म में आया, टू एंड फाइव, तो इसलिए ये क्या होगा, टर्मिनेटिंग, टर्मिनेटिंग, ओके, ठीक है। अब मैं बात करी जाए, एक और एग्जांपल लेता हूं सेकंड। जैसे मान लो लिखा है सेवन अपॉन थर्टी फाइव, अब मैं थर्टी फाइव के प्राइम फैक्टर लूंगा, थर्टी फाइव के मैंने प्राइम फैक्टर लिया five seven thirty five, seven one जा सेवन, तो मैंने देखा थर्टी फाइव के जो प्राइम फैक्टर आए वो क्या है, फाइव इंटू सेवन। अब मैंने देखा यहाँ पे टू और फाइव के अलावा एक दूसरा नंबर आ गया, क्या आ गया, सेवन, इसलिए ये क्या होगा, non terminating, non terminating, okay, ठीक है। मतलब समझ में आया टर्मिनेटिंग मतलब क्या था, prime factor of denominator is in a form of two by two into five is known as terminating, and non terminating क्या था, prime factor is not in a form of two into five is known as a non terminating. ये अपना introduction फर्स्ट चैप्टर का खत्म होता है। Thank you.